तो दोस्तों, अगर आप लोग भी अपने YouTube channel को प्रोफेशनल YouTube channel बनाना चाहते हो और आप लोगों ने कई बार देखा होगा आप अपने चैनल को ओपन करते हो तो जो पीछे बैनर की जो साइज होती है वो आप लोगों के लिए फिट नहीं बैठ रही होगी, उसको कैसे चेंज करते हैं, कैसे यहाँ पर नया डालते हैं, साथ ही साथ में एक नए बैनर को कैसे बनाते हैं, तो ये सारी की सारी जानकारी आप लोगों को इस वीडियो के अंदर देने वाला हूँ। तो बिना किसी देरी के जल्दी से करते हैं वीडियो को शुरू। लेकिन उससे पहले किसी ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा है तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि यहाँ पर आप लोगों को हमेशा ऐसी वीडियो मिलती रहेगी। तो चलो मैं आप लोगों को बता देता हूँ कि आप लोगों को एक नया प्रोफेशनल यहाँ पर बैनर कैसे तैयार करना है, कैसे आप लोग अपनी उस mobile फोन की स्क्रीन, लैपटॉप की स्क्रीन के ऊपर उसको कैसे फिट यहाँ पर जो बिठा पाओगे। तो चलो जल्दी से करते हैं वीडियो को शुरू।
तो सबसे पहले आप सभी जनों को क्रोम ब्राउज़र पर आ जाना है और यहाँ पर जो है सर्च के अंदर मैं सर्च कर लेता हूँ यूट्यूब हमारा जो है बैनर, इसके बारे में सर्च कर लेता हूँ थोड़ा सा। YouTube banner मैंने सर्च कर दिया है। यहाँ पर जो इसकी साइज़ है वो बताई है पच्चीस सौ साठ इंटू चौदह सौ चालीस पिक्सल्स। तो इस साइज़ का हम सभी जनों को बैनर जो है बनाना पड़ेगा। तो इसके लिए हम सभी जने क्या करते हैं, यहाँ पर इमेज के ऑप्शन पर सेलेक्ट कर लेते हैं। इस साइज़ की हमारे को इमेज मिल जाएगी तो फोटो सिर्फ और सिर्फ उसके ऊपर चिपकाना पड़ेगा, अलग से मेहनत मशक्क़त नहीं करनी पड़ेगी। तो ये जो फोटो है हमारे को परफेक्ट साइज़ का मिल गया है। इसको मैं क्या करता हूँ, डाउनलोड इमेज पर क्लिक कर देता हूँ। ऊपर की साइड में फाइल हमारी डाउनलोड हो चुकी है। अब हमारे को यहाँ पर क्या करना है, हम सभी जनों की इमेज डाउनलोड हो चुकी है। अब हमारे को एक एडिटर की ये ज़रूरत पड़ेगी, तो मैं पिक्स आर्ट के अंदर इसको बनाने वाला हूँ। तो यहाँ पर ऐड अ फोटो पर क्लिक करेंगे। इस इमेज को जो हमने डाउनलोड करी इसको मैंने सेलेक्ट कर लिया है। इसको सेलेक्ट करने के बाद में अब हमारे को क्या करना है, इस फोटो के यहाँ पर जो है बैकग्राउंड पर चलना है। एक कोई भी इमेज ले लेता हूँ, रेड कलर काफ़ी अच्छा लग रहा है इस इमेज के ऊपर, तो मैं रेड कलर ही यहाँ पर ले लेता हूँ। तो मोर कलर के ऑप्शन पर जाएंगे, ऐड कर देंगे इसको। और फोटो साइज़ थोड़ी बड़ी है तो इसको मैं थोड़ी सी क्रॉप करके छोटा कर लेता हूँ। छोटा करने के बाद में इस साइज़ के ऊपर हमारे को फिट बिठाना है और इसी के ऊपर हमारे को बैनर क्रिएट करना है, क्योंकि पच्चीस सौ साठ इंटू चौदह सौ चालीस की हमारे को जो साइज़ चाहिए थी वो इसके ऊपर बिल्कुल फिट बैठेगी। तो पूरा मैंने इसको यहाँ पर रेड बैकग्राउंड बना लिया है, क्योंकि रेड कलर यूट्यूब भी थोड़ा रेड में ही होता है, तो उसका बैनर भी हम रेड में बनाएंगे तो कॉम्बिनेशन अच्छा खासा यहाँ पर जम जाएगा। अब हम क्या करते हैं, यहाँ पर स्टिकर के अंदर चलते हैं, डेकोरेशन देख लेते हैं, कुछ सजावट वगैरह करने के लिए कुछ अच्छा खासा आइटम मिल जाए तो अच्छी बात है। तो चलो यहाँ पर ये चीज़ मेरे को काफ़ी अच्छी लगी है। तो इन तीन कलर के यहाँ पर पट्टियाँ बनी हुई, इनको लगाते हैं, सेट करने की पूरी पूरी कोशिश करते हैं कि किस जगह पर ये परफेक्ट तरीके से सेट यहाँ पर हो जाएगी। इनको मैं साइड में लगा देता हूँ। अब हमारे को एक फ़ोटो लगाना पड़ेगा अपना, ताकि थोड़ा चैनल लगे कि भाई ये अपना ही चैनल है, किसी और का चैनल नहीं है। तो कोई से भी थंबनेल के फ़ोटो मेरे पास में रखे हैं, एक फ़ोटो ले लेते हैं, इसका बैकग्राउंड क्रॉप कर लेते हैं। तो यहाँ पर मैं करूँगा पर्सन के ऊपर क्लिक, थोड़े से यहाँ पर इसने ब्लैक कलर ले लिया एक्स्ट्रा, तो इसको हम क्या कर देते हैं, क्रॉप कर देते हैं। और अब हम क्या करेंगे, अब सही लग रहा है फ़ोटो यहाँ पर। अब हम राइट के ऑप्शन पर क्लिक यहाँ पर करने वाले हैं। तो राइट के ऑप्शन पर मैं क्लिक कर देता हूँ। अब इस फोटो को मैं सेलेक्ट करूँगा तो मेरा हाथ जो है थोड़ा उस साइड में जा रहा है, तो मेरे को फ़ोटो क्या करना पड़ेगा, इस साइड में सेट करना पड़ेगा। तो इस डिज़ाइन को, डेकोरेशन को हम क्या करते हैं, साइड के अंदर लगा देते हैं। और मेरा जो परफेक्ट फोटो रहेगा वो इस साइड में, लेफ्ट साइड में लगा देता हूँ। फ़ोटो को अच्छे से सेट कर लेंगे।
और अब हमारे को क्या करना है, बीच में चैनल का नाम देना पड़ेगा ताकि लोगों को लगे हाँ यार इस चैनल का बैनर बना हुआ है, तो इसी चैनल का यहाँ पर जो है नाम भी देना पड़ेगा। इसके लिए यहाँ पर मैं लिख देता हूँ लविश और बीच में लिख देते हैं एक्स और फिर यहाँ पर लिख देते हैं गेमिंग। वर्ड्स आप लोग चेंज कर सकते हो अगर आप लोगों को ये पसंद नहीं हो, आपको थोड़े आड़े टेढ़े या फिर कर्सिव राइटिंग, हिंदी वगैरह बहुत सारे फॉन्ट यहाँ पर मिल जाएंगे। तो अलग अलग साइज़ के अंदर आप लोग इनको सेट कर सकते हो, अलग अलग राइटिंग के अंदर भी कर सकते हो। तो अपन भी एक दो कलर देखते हैं अलग अलग, जिसके अंदर अच्छा लगेगा उसी को ओपन कर देंगे सेलेक्ट। अब यहाँ पर क्या करता हूँ मैं, थोड़ा सा ब्लैक इसके ऊपर लाइनिंग डाल देता हूँ ताकि थोड़ा अच्छा लगेगा। और पीछे की साइड में हम क्या करते हैं, यहाँ पर ब्लैक शेडो डाल देते हैं, उससे आंखों पर देखने में थोड़ा सा अच्छा लगेगा, अट्रैक्टिव भी लगेगा और थोड़ा प्रोफेशनल भी लगेगा। अब ये काम मैंने कर दिया है। अब हम क्या करते हैं, लाइक कमेंट शेयर सब्सक्राइब के कुछ यहाँ पर लगा देते हैं, उससे हमारा जो बैनर है और अच्छा लगने लग जाएगा। तो मैं लाइक कमेंट शेयर सब्सक्राइब यहाँ पर सर्च कर लेता हूँ। कुछ फोटोज़ यहाँ पर इमेज मेरे पास में स्टिकर्स आ चुके हैं। इन स्टिकर्स के अंदर अपन देखते हैं अपने काम का कौन सा है। चलो ये हमारे काम की चीज़ यहाँ पर मिल गई। इसको सेट करने की कोशिश करते हैं। अ, इसको मैं सेट कर लेता हूँ इस जगह पर, तो ये जगह मुझे काफ़ी ज़्यादा परफेक्ट लग रही है। अब मैं इसको यहाँ पर फिक्स कर देता हूँ। देखो लाइक कमेंट शेयर सब्सक्राइब से लोगों को अच्छा लगेगा, वो भी चैनल पर विजिट करेगा, तो अगर भूल रहा होगा तो सब्सक्राइब वगैरह करता ही जाएगा। अब सोशल मीडिया आइकन ले लेते हैं, जैसे कि हमारे और पेज कहाँ पर बने हुए हैं, फेसबुक, इंस्टाग्राम, ट्विटर कहीं पर बने हुए हैं, तो आप लोग इसको सेलेक्ट कर लो। यहाँ पर आपको सारे आइकन मिल जाएंगे, अलग अलग से लगाना चाहो तो वो मिल जाएंगे, साथ में ही एक लगाना चाहो तो भाई एक ही मिल जाएगा। तो अपन साथ वाले सेलेक्ट कर लेते हैं ताकि वीडियो ज़्यादा बड़ी नहीं बनेगी। मैं यहाँ पर छोटा कर देता हूँ, इसको सेट करने की कोशिश करते हैं कि किस जगह पर ये अच्छा लगेगा। तो यहाँ पर मैं कर लेता हूँ, थोड़ी सी आउटलाइन इस पर भी डाल देते हैं ताकि अलग से अच्छा सा हाईलाइट होकर के हमारे को दिखने लग जाए। अब हमारे को यहाँ पर क्या करना है, फेसबुक वगैरह मैंने लगा दिया है, तो चलो इसको यहाँ पर मैं रख देता हूँ इस जगह पर। तो मैंने इसको फिट कर दिया है यहाँ पर। अब देखो बैनर लग रहा है ना अच्छा वाला, तो ये हमारा बैनर कंप्लीट हो चुका है। सेव मैंने इसको कर लिया है। क्रोम ब्राउज़र पर हम आ जाते हैं। यहाँ पर हम क्या करेंगे, बैनर पर क्लिक करेंगे तो सीधा नया बैनर सेलेक्ट करने का हमारे को बता देगा। उसके लिए यहाँ पर नया पेज यहाँ पर लोड हो चुका है। तो अब अपन यहाँ पर आ गए हैं। अब यहाँ पर आने के बाद में बैनर की साइज वगैरह है, तो यहाँ पर लिखा हुआ है ऐड ऑप्शन, रिमूव ऑप्शन। तो हम क्या करते हैं, ऐड करना है हमारे को नया। तो ये हमारा जो बैनर आपके सामने मैंने बनाया था ये पूरा आ गया है। अब यहाँ पर हम सेव के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो आप लोग थोड़ा सा यहाँ पर कंफ्यूज हो गए कि भाई बैनर आधा ही सेलेक्ट क्यों हो रहा है। तो मैं आपको उसका आगे चल करके रीज़न बताने वाला हूँ। ये आधा नहीं, ये पूरे सेलेक्ट हो रहा है, लेकिन आप लोगों को पता नहीं चल पा रहा है क्यों नहीं चल पा रहा है, मैं बताता हूँ। तो जैसे कि यहाँ पर मैंने सेलेक्ट कर दिया है, अब मैं इसको वापस ऐड के ऑप्शन पर क्लिक करता हूँ। आप लोग देखो लविश एक्स गेमिंग यहाँ पर बैनर मैंने सेलेक्ट कर लिया है। इसको मैं क्या करूँगा, ऐड के ऑप्शन पर मैं क्लिक कर देता हूँ। अब यहाँ पर आप लोग देखो, यहाँ पर लिखा हुआ है विजिबल ऑन डेस्कटॉप। अगर डेस्कटॉप साइज़ के ऊपर आप देखोगे तो फुल साइज़ दिखेगी और mobile साइड के ऊपर देखोगे तो इतना सा दिखेगा। अब लाइव प्रूफ में आप लोगों को इसका यहाँ पर बता देता हूँ। देखो यहाँ पर लैपटॉप का आइकन बना हुआ है पीछे, तो लविश एक्स गेमिंग पूरा जो बैनर हमने बनाया वो को दिखाई दे रहा है। पास में mobile फ़ोन का लोगो है, इसके अंदर हमारे को छोटा सा लविश एक्स गेमिंग दिखाई दे रहा है, तो उसके अंदर इतनी सी साइज यहाँ पर दिखाई जा रही है। तो mobile के अंदर देखो तो छोटी साइज पर दिखेगा, लैपटॉप के अंदर देखो तो बड़ी साइज पर, क्योंकि हमने लैपटॉप की साइज के यहाँ पर इसको बनाया है।
तो ऐसी कोई दिक्कत वाली बात नहीं, आपको उसका बैनर जो है पूरा दिखाई देगा। और ये देख सकते हैं मैंने लैपटॉप साइज पर दिखा रहा हूँ आपको लविश एक्स गेमिंग पूरा इस तरीके से दिखाई दे रहा है। तो ये हमने एकदम अच्छे से इसको सेलेक्ट कर दिया। तो कुछ इस तरीके से सिंपल तरीके से बन जाएगा बैनर, इसके अंदर कोई ज़्यादा मेहनत मशक्कत करने की जरूरत नहीं है।
तो दोस्तों बस यही थी वीडियो। वीडियो आप लोगों को कैसी लगी है लाइक करके कमेंट करके जरूर से बताना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर, तब तक के लिए टेक केयर, जय हिंद दोस्तों।